करवा चौथ पर चंद्रोदय का समय एक नवंबर रात आठ बज के छब्बीस मिनट पर। इस साल करवा चौथ के दिन सर्वार्थ सिद्धि और शिव योग का शुभ संयोग बन रहा है। सर्वार्थ सिद्धि योग एक नवंबर को सुबह शून्य छह बजकर तैंतीस मिनट से शुरू होगा और अगले दिन दो नवंबर को सुबह शून्य चार बजकर छत्तीस मिनट पर समाप्त होगा। वहीं एक नवंबर की दोपहर दो बज के सात मिनट हुए से शिवयोग प्रारंभ हो जाएगा। करवा चौथ व्रत कथा, एक साहूकार के साथ लड़के और एक लड़की थी। सेठानी के सहित उसकी बहुओं और बेटी ने करवा चौथ का व्रत रखा था। रात्रि को साहूकार के लड़के भोजन करने लगे तो उन्होंने अपनी बहन से भोजन के लिए कहा। इस पर बहन ने बताया कि उसका आज उसका व्रत है और वह खाना चंद्रमा को अर्घ्य देकर ही खा सकती है। सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती और वह दूर पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देता है, जो ऐसा प्रतीत होता है जैसे चतुर्थी का चांद हो। उसे देखकर करवा उसे अर्घ्य देकर खाना खाने बैठ जाती है। जैसे ही वह पहला टुकड़ा मुंह में डालती है उसे छींका जाती है। दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसमें बाल निकल आता है और तीसरा टुकड़ा मुंह में डालती है तभी उसके पति की मृत्यु का समाचार उसे मिलता है। वह बेहद दुखी हो जाती है। ऐप पर पढ़ें उसकी भाभी सच्चाई बताती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ। व्रत गलत तरीके से टूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए हैं। इस पर करवा निश्चय करती है कि वह अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं करेगी और अपने सतीत्व से उन्हें पुनर्जीवन दिलाकर रहेगी। वह पूरे एक साल तक अपने पति के शव के पास बैठी रहती है, उसकी देखभाल करती है। उसके ऊपर उगने वाली सुईनुमा घास को वह एकत्रित करती जाती है। एक साल बाद फिर चौथ का दिन आता है तो वह व्रत रखती है और शाम को सुहागिनों से अनुरोध करती है कि हम सुई ले लो, पिया सुई दे दो, मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो, लेकिन हर कोई मना कर देती है। आखिर में एक सुहागिन उसकी बात मान लेती है। इस तरह से उसका व्रत पूरा होता है और उसके सुहाग को नए जीवन का आशीर्वाद मिलता है। इस कथा को जो सुनता है या सुनाता है उसकी भी मनोकामनाएं सारी पूरी होती हैं। हे चौथ माता, आप हमारे घर परिवार पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना और पति की आयु को दीर्घायु करना। बोलो सच्चे मन से बोलो चौथ माता की जय।